A blind boy lived in a village. Blind का मतलब होता है अंधा, बॉय मतलब लड़का, लिव्ड ये लिव की सेकंड फॉर्म है। चूँकि हम किसी स्टोरी की बात कर रहे हैं तो ये स्टोरी ज़रूर पास्ट में हुई होगी, इसलिए हमने यहाँ लिव की सेकंड फॉर्म का यूज़ किया है जो होता है lived. In a village, in a village का मतलब होता है एक गांव में, यानी कि एक बार एक अंधा लड़का एक गांव में रहता था। A fire broke out in that village. A fire broke out, इसका मतलब होता है आग लगना। फायर ब्रोक आउट, आग लगना। इन दैट विलेज, उस गांव में। डैट का मतलब होता है उस और विलेज का मतलब होता है गांव, उस गांव में। Everyone ran away from the village. Everyone का मतलब होता है सभी, रेन अवे का मतलब होता है भागना, फ्रॉम द विलेज उस गांव से, यानी कि हर कोई उस गांव से निकलकर भाग गया। अ लेम बॉय, अ एक, लेम यानी लंगड़ा, बॉय लड़का, also lived in the same village. Also live का मतलब होता है भी, ऑल्सो का मतलब होता है भी और लिव्ड का मतलब होता है रहता था। In the same village, same का मतलब उसी गांव में, उसी गांव में एक लंगड़ा लड़का भी रहता था। The blind said to the lame, तो जो ब्लाइंड होता है उसका मतलब होता है अंधा। Said to the lame, said का मतलब होता है कहना, टू द लेम उस लंगड़े बच्चे से, that you have eyes, you का मतलब होता है तुम, हैव आईज का मतलब होता है तुम्हारे पास आंखें हैं। तो उस अंधे इंसान ने उस लंगड़े को कहा कि तुम्हारे पास आंखें हैं, बट परंतु यू कैन नॉट वॉक, तुम चल नहीं सकते। कैन नॉट का मतलब होता है नहीं सकते। और आई हैव लेग्स, मेरे पास टांगे हैं, बट परंतु आई कैन नॉट सी, मैं देख नहीं सकता। आई कैन नॉट सी का मतलब होता है मैं देख नहीं सकता। Come sit on my shoulders, come sit का मतलब होता है आओ बैठो, ऑन माई शोल्डर्स मेरे कंधों पर। You will show, You will show me the way, इसका मतलब होता है यू विल शो यानी कि तुम मुझे दिखाओगे। शो का मतलब होता है दिखाना। Me the way, the way का मतलब होता है रास्ता। एंड और आई विल गो और मैं जाऊंगा। By doing this, by doing this का मतलब होता है ऐसा करने से। बोथ ऑफ अस, हम दोनों, बोथ ऑफ अस का मतलब होता है हम दोनों, विल बी सेव्ड, हम दोनों बच जाएंगे। सेव्ड का मतलब होता है बचना। Both of them did the same, both of them did the same, उन दोनों ने, बोथ ऑफ देम का मतलब होता है उन दोनों ने, डिड द सेम ऐसा ही किया। डिड द सेम का मतलब होता है ऐसा ही किया। And went out of the village skillfully, and went out का मतलब होता है बाहर निकलना, ऑफ द विलेज उस गांव से, और स्किलफुली का मतलब होता है कुशलतापूर्वक, यानी कि went out of the village skillfully का मतलब होगा वो दोनों कुशलतापूर्वक उस गांव से बाहर निकल आए। ये थी हमारी आज डे 1 englishreadingpractice। अगर आपको ऐसी वीडियो और भी चाहिए हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you so much for watching my video.